दर्शकों, जैसे ही Indi Alliance हारा है, वैसे ही उन पर अपने ही बरस पड़े हैं। Indi Alliance की एकता की पोल धीरे धीरे खुलती जा रही है। तमाम तरह की अटकलें बाजी लग रही थी कि Indi Alliance जीत जाएगा, तमाम भ्रम फैलाए जा रही थी, लेकिन कुल मिलाकर हुआ क्या, फिर से तीसरी बार Modi Sarkar बनने जा रही है। राष्ट्रवादी आदमी को परेशान किया जा सकता है, परासत नहीं। देश की जनता ने फिर से सबको बता दिया है। तमाम तरह के हथकंडों के बावजूद इंडी हारा और NDA पूर्ण बहुमत की सरकार बनने जा रही है। राजनीतिक स्वार्थों पर बने इस गठबंधन में सर फुटोवल जोर पकड़ चुका है। कैसे बताते हैं आपको। Loksabha चुनाव 2024 के परिणाम स्वरूप NDA गठबंधन की जीत हुई तो इंडिया अलायंस की हार। बिहार में इंडिया गठबंधन नौ सीटों पर सिमट गई। NDA जहां देश में सरकार बनाने की प्रक्रिया में जुटा है, तो इंडिया के नेता हार जीत की समीक्षा कर रहे हैं। लालू यादव और Tejashwi Yadav के घोर विरोध के बावजूद Congress में शामिल Pappu Yadav पूर्णिया से निर्दलीय चुनाव जीतकर सांसद बन गए। उन्होंने बिहार में इंडिया अलायंस की हार का ठीकरा Tejashwi Yadav के सिर पर फोड़ा है। कहा है कि अगर बिहार के युवराज का अहंकार आड़े नहीं आता तो बिहार में इंडिया गठबंधन को 25 सीटें आती। पूर्णिया सांसद ने Nitish Kumar और Narendra Modi की भी चर्चा की। चुनाव जीतने के बाद Pappu Yadav शुक्रवार की रात मुजफ्फरपुर पहुंचे। खबरा में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि बिहार के युवराज ने इंडिया गठबंधन की लुटिया डुबो दी। उन्होंने कहा कि अब केंद्र में Narendra Modi और BJP की नहीं बल्कि NDA की सरकार बनेगी। अब लोग कहेंगे NDA की गारंटी, Modi की गारंटी कोई नहीं कहेगा। मैंने पहले भी कह दिया था कि BJP को 230 से ज़्यादा सीटें नहीं आएंगी, उसी के आसपास 240 आई हैं। उन्होंने कहा कि बिहार के युवराज के भीतर एरोगेंसी और अहंकार नहीं होता तो यह स्थिति भी नहीं बनती। बिहार में इंडिया अलायंस कम से कम 25 सीटों पर चुनाव जीत जाती, लेकिन उनके अहंकार के कारण बिहार में दुर्गति हो गई। उन्होंने Tejashwi Yadav को नसीहत देते हुए कहा कि यदि आप मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं तो दिल भी बड़ा कीजिए। एक व्यक्ति के चलते इतनी परेशानी हुई, उनके कारण ही मधेपुरा, अररिया, सुपौल, झंझारपुर, मधुबनी, दरभंगा, सीतामढ़ी, शिवहर जैसी सीटें लूज कर गए। सीवान में भी आपने यही किया, अपने कन्हैया को भी टिकट नहीं दिया। अगर उन्हें बेगूसराय से लड़ाया जाता है तो हर परिस्थिति में जीत जाते। Pappu Yadav ने कहा कि सिर्फ बिहार और दिल्ली के कारण Rahul Gandhi प्रधानमंत्री नहीं बन पाए, नहीं तो Rahul Gandhi आज पीएम होते। Nitish Kumar की चर्चा करते हुए Pappu Yadav ने कहा कि उन्होंने प्रधानमंत्री का पैर छुए, इससे मुझे कोई आश्चर्य नहीं हुआ, लेकिन इसका लाभ भी बिहार को मिलना चाहिए। बिहार को विशेष पैकेज मिले, विशेष राज्य का दर्जा मिले। दर्शकों, आप लोग खुद ही सोचिए, जो एक दूजे का ना हो सके वो जनता की क्या ही होते। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।